और दोस्तों कैसा है आप सभी तो आज की वीडियो में हम देखेंगे फोन्स अंडर 30,000 मतलब 30,000 रुपाई के अंदर कौन सा बढ़िया फोन है तो वाला भी मैं बताने वाला हूँ तो वीडियो जरूर एंड तक देखेंगे मैं कुछ फोन से रखमेंट करूंगा उसमें से आप अपने अनुसार कोई भी फोन को चॉइस कर सकते हैं लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चनल पर नया है तो लाइक कर ना भूले शेर किजा अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करके इस बारिक कीट से बारिक की कलर भी आपको इजली देखने को मिलेगा वहाँ पर कोई दूसरे फोन में आपको वैसे कलर से देखने को नहीं मिलेगा तो वो आपको पोको F5 5G दे रहा है तो 6.67 इंचेस का AMOLED डिस्प्ले भी है 120 Hz रिफ्रेश रेट है तो Snapdragon 7 Plus Gen 2 का चिपसेट इ ऐसे नहीं कि बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है ओके तो उसके लिए दूसरा फोन है तो यह गेमिंग आज वलाज मल्टी मीडिया फोन देख रहा है तो डेफिनेटली पोको F5 5G लेना है आपको तो नमबर टू इन लिस्ट काउन सा हो सकता है एनी कैसे तो Samsung की तरफ से F54 5G latest edition from Samsung यहाँ पर क्या है यूनिक बात एक तो One UI का बहुत ही अच्छा है बहुत ही useful features देते है Samsung अभी कोई struck वा कैसे कुछ नहीं होता है and 8GB to 56GB version आपको 30,000 रुपई के अंदर मिल रहा है and सबसे बढ़िया चीज है की camera इसका so 108MP का बहुत ही अच्छा no shake camera मतलब इसमें optically image stabilization का भी use किया गया है nitography है तो धेर सरे इसमें आपको features मिलेंगे useful features वैसे ही perform भी करेगा तो performance wise भी अच्छा है इतना नहीं कि बहुत ही अच्छा मैं का सकता हूं लेकिन अच्छा है चल जाना चाहिए 6.7 inch का beautiful 128 samsung का ही अपना 120 hertz display इसमें लगाया है तो एक beautiful looking phone beautiful display and beautiful camera आप दे तो ये वाला देखे value for money phone में का हूंगा इसमें है जैसे के आपको बता है वीवो OPPO का cousin है IQWO इसमें सारा चीज़ डाल देते है experiment करने के लिए हो या किसी वजह के लिए हो लेकिन आपको बहुत ही अच्छा मिलता है as a consumer Diamond City का 8200 latest 4 nanometer chipset आपको इसमें दिखने को मिलगा आपको बहुत है तो अगर आपको पसंद है तो डेफिनेटली आप यह phone consider कर सकते हैं last but not the list यह कौन सा हो सकता है realme love and pro plus 5g इसमें realme में धेर सारे options है लेकिन आपको लेना है love and pro plus वाला लेना है plus वाला last में ओके तो यह 5G phone सारे phones 5G actually तो इसमें आपको मिलता है 200 megapixel का optical image stabilization वाला camera 200 megapixel मतलब main camera जो है बहुत ही बढ़िया है along with that 4x lossless zoom मिलता है मतलब 4x आप जूम करके भी खीच सकते हैं बहुत ही अच्छा photos आता है and selfie camera भी अच्छा है realme love and pro plus का and इसमें 6.7 inch 120 Hz डिस्प्लेइ मिल की जाता है 12GB RAM है 256GB storage के लिए है overall बढ़िया phone देख रहे है realme आपको कोई problem नहीं है इनका operating system भी पसंद आता है तो definitely love and pro plus 5G ले सकते हैं हाँ personal recommend पूछ रहे हैं कौन सा phone लेना इतने में मतलब मैं suggest करूंगा Samsung का F54 5G just for being safe बहुत ही अच्छा features देते हैं बहुत ही अच्छा camera setup है और देर सरे deals and offers आरा है मैं बताते जाओंगा तो इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एवरिवरिवन बाबाई